Hello friends, welcome to Real Indian Home and Kitchen. और आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप एक cardboard box से एक सुंदर सा organizer कैसे बना सकते हैं। तो इसके लिए चाहिए आपको एक cardboard box, कलर, एक पेंट ब्रश, ग्लू, कैंची और एक कपड़ा। तो सबसे पहले हम cardboard box की आउटर लेयर को ब्लैक कलर से कवर कर देंगे। हमें थिक कलर यूज़ करना है और मैंने ये 10 रुपीज़ वाला कलर यूज़ किया है। अगर आप चाहें तो और बढ़िया क्वालिटी का अच्छा कलर भी यूज़ कर सकते हैं, पर ये कलर भी बहुत चलता है। मैं एक बॉक्स एक साल से यूज़ कर रही हूँ और उसमें कोई भी खराबी अभी तक मुझे नहीं लगी है। तो सबसे पहले आप इस पूरे बॉक्स को इस ब्लैक कलर से कवर कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, ये बॉक्स कुछ ऐसा दिख रहा है पूरी तरह से कलर करने के बाद। अब मैं वाइट कलर यूज़ कर रही हूँ और एक शार्पनर यूज़ कर रही हूँ इसके ऊपर प्रिंट बनाने के लिए। तो आप शार्पनर की जगह कोई और भी यूज़ कर सकते हैं, कोई और शेप यूज़ कर सकते हैं, कोई फ्लावर शेप यूज़ कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर शार्पनर यूज़ किया है। ये शार्पनर आपको किसी भी स्टेशनरी शॉप पे 1 या 2 रुपये का मिल जाता है। वैसे तो ये सबके घर में अवेलेबल होता है। तो इस तरीके से मैं ये प्रिंट इस पे कर दूंगी। अब मैं रेड कलर ले रही हूँ और रेड कलर से मैं इस पे वाइट कलर के बीच बीच में रेड कलर के शार्पनर का भी प्रिंट करूंगी। और ये कितना अच्छा बॉक्स लग रहा है। अब मुझे इसके अंदर एक कपड़ा लगाना है जिससे अंदर जो cardboard box दिख रहा है वो नहीं दिखे। इसके लिए मैं कपड़े की एक टुकड़े को लूंगी और उसको इसकी लंबाई नापूंगी कि इसमें कितनी पट्टी लगेगी। इस तरीके से मैंने इसकी लंबाई नाप ली है और अब मैं यहाँ से एक कट लगा दूंगी। उसके बाद कितना चौड़ा चाहिए मुझे पट्टी, इसके लिए मैं उसकी चौड़ाई से इस तरीके से एक पट्टी काटूंगी। और ये मैंने सारी मेजरमेंट करके पट्टी को काट लिया है। इसके लिए कोई ज़्यादा मेजरमेंट की ज़रूरत नहीं है, आप इस तरीके से नाप करके पट्टियां काट सकते हैं। तो अब मैं पट्टी काट रही हूँ।
इस तरीके से फ्रेंड्स आपको ये पट्टी निकाल लेनी है। उसके बाद ये पट्टी हमें कार्डबोर्ड के अंदर लगानी है। देखिए इस तरीके से हम इसको पकड़ के और ग्लू की सहायता से इसे बढ़िया से चिपका देंगे। तो फ्रेंड्स पट्टी चिपकाने के बाद हमें इसके बेस पे भी एक कपड़ा लगाना है। उसके लिए मैं इस cardboard box को उल्टा करूंगी और वहां से मैं इसकी मेजरमेंट लूंगी। तो इस तरीके से cardboard box को उल्टा करके आप इसको मेज़र कर सकते हैं और यहाँ से आप ये पट्टियाँ काट लीजिए और उसके बाद ग्लू से उसको बेस पे चिपका दीजिए। अब ये पूरी तरह से कवर हो चुका है cardboard box और अंदर से भी अच्छा लगने लगा है। अब हमें बॉर्डर के लिए कपड़ा चाहिए, तो उसके लिए मैंने अपनी एक पुरानी टी शर्ट ली है और मैं पुरानी टी शर्ट के जो निचला हिस्सा है उसमें से एक पट्टी काटूंगी, एक रिंग की तरह काट करके उसको इसके ऊपर बॉर्डर बना के लगा दूंगी। आप अपने हिसाब से जितना पतला या मोटा रखने चाहते हैं अपने बॉर्डर को, आप उतने हिसाब से अपनी टी शर्ट से इसे काट सकते हैं। टी शर्ट इसके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है क्योंकि क्या होता है कि नीचे से एक रिंग की तरीके से आपकी पट्टी निकल आती है, आपको सिलाई नहीं करनी पड़ती है, बस उस रिंग को निकाल के इसको इस तरीके से लगा के आपको चिपका देना है। तो मैंने इसे बॉक्स पे इस तरीके से लगाया है। उसके बाद मैं ग्लू की मदद से इसको चिपका दूंगी और ये बढ़िया सा बॉर्डर तैयार हो गया है। अंदर और बाहर दोनों की तरफ से इसे आप फोल्ड कर कर अच्छी सी फिनिशिंग दे दीजिए और उसके बाद ग्लू से इसको बढ़िया से चिपका दीजिए।
तो फ्रेंड्स, ये बॉक्सेस अब बनके तैयार हो चुके हैं। बहुत ही सुंदर बॉक्सेस बने हैं और ये बहुत ही ड्यूरेबल भी होते हैं। मैंने ये बॉक्स आपको दिखाने के लिए बनाया है। मैं दूसरा बॉक्स एक साल से यूज़ कर रही हूँ और वो अभी तक चल रहा है। तो ये मेरे दोनों बॉक्सेस हैं। इस बॉक्स को मैं अपने इलेक्ट्रॉनिक सामान के लिए, अपने cameras, data cable, SD cards इनको रखने के लिए यूज़ कर रही हूँ और दूसरा बॉक्स मैं अपने सारे पर्सेस को ऑर्गेनाइज करने के लिए यूज़ कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ऐसी videos और देखनी है और ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। आप लोगों का सपोर्ट मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। Thank you so much and bye bye friends.